हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solutions की। सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर अपडेट जो है एनालिसिस करते हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। और जो है यहाँ पर अच्छा खासा इसने जो हाई बनाए है, बोला था कि यहाँ तक ये जा सकता है। आगे देखेंगे हम वीडियो को, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये करेक्शन आया वो भी हम देखेंगे कि क्यों आया। और एक चीज़ और है कि ये इसके अंदर आज के दिन की अगर बात करें तो बड़ा ब्रेकआउट आते आते रह गया है। ये भी यहाँ पर जो है इसको हम वीकली चार्ट के ऊपर देखेंगे। अभी भी जो है डबल बॉटम सा सिचुएशन भी बना है। और पहले तो ये हमारे नए व्यूवर्स के लिए है, आप इसको देख सकते हैं। कल ही हमने ये जीएमडीसी का शेयर जो है शेयर किया था शॉर्ट वीडियोस के अंदर। ये हमारे शॉर्ट वीडियोस डेली हम एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं तो वो भी ज़रूर देखा करें। आज इसके अंदर अभी देखें तो चार परसेंट के आसपास की तेज़ी है और ये चार सौ पचास रुपये तक इसने जो है हाई बनाया था और खुला था तब भी इतना ज़्यादा गैप अप ओपनिंग नहीं हुआ था, सिर्फ चार सौ सत्ताईस के ऊपर खुला था, उसके बाद चार सौ पचास तक गया था। इसको आप देख सकते हैं। तो ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले दोस्तों और शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। और देखिए कुछ शेयर के अंदर तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न लें, लेकिन आप वो दूसरे हमारे वीडियो देख ज़रूर सकते हैं, उसका अंदर आपको जो है कुछ नया सीखने को मिल सकता है। यहाँ पर देखते हैं आज के कारोबार की बात तो ग्यारह बजे के आसपास का टाइम की अगर जो है वहाँ तक का अपडेट है, नौ लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है तकरीबन तैंतीस परसेंट के आसपास की। और यहाँ पर अगर देखेंगे पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखते हैं पहले तो ये जो इसने हाई बनाया ये सवेरे सवेरे ही बनाया है। और इसको आप देखें तो सीधा जो है ऊपर खुल के मतलब कि एक तेज़ी के बाद जो है थोड़ा एक अच्छा खासा, थोड़ा नहीं अच्छा खासा यहाँ पर जो है प्रॉफिट बुकिंग आई है। इसकी एक रीज़न भी हो सकती है जिसको हम आगे देखें। और जो वॉल्यूम है वो भी जो है सवेरे ही सबसे ज़्यादा था। यहाँ पर आप देखिए अब तक के वॉल्यूम की बात करें तो। और यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर जब हम देखते हैं तो आपको आपका आंसर का जवाब मिल जाएगा। यहाँ पर एक डबल सिचुएशन, एक डबल बॉटम सा जो सिचुएशन बन रहा है, पिछली बार भी हमने बात की थी। यहाँ पर अगर देखें तो ये पहला बॉटम, उसके बाद तेज़ी बाउंस बैक, उसके बाद दूसरा ये अगर देखें तो दूसरा बॉटम, उसके बाद वापस से ये अब जो है तेज़ी या फिर बाउंस बैक आया है। पिछली बार भी मैंने बोला था अगर इस लेवल को जो आज इसने हाई बनाया है इसी के आसपास का लेवल को अगर अच्छे वॉल्यूम के साथ ये पार करता है तब जो है इसके अंदर और भी तेज़ी, एक बढ़िया तेज़ी आ सकती है, जो कि इसको ग्यारह सौ से बारह सौ, ये उसके बाद जो है ग्यारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक जा सकता है, ऐसा लग रहा है। और हो सकता है कि और यहाँ पर <clears throat> सबसे पहली बात है कि अब इसके अंदर जो है इतना एक करेक्शन आया, प्रॉफिट बुकिंग आई, और उससे भी पहले की बात आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। ये आप देखें तो यहाँ पर इसने एक ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल बनी, ये बनाई थी। कई कई बार जो है कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न की कैंडलस्टिक है या फिर टेक्निकल चार्ट के ऊपर जो तेज़ी के या करेक्शन के जो संकेत है वो पहले से ही मिल जाते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल बनी थी, मैंने बोला था कि इसके अंदर तेज़ी की संभावना हो सकती है। उसके बाद और ये वीकली चार्ट है, थोड़ा सा वक्त भी लग सकता है बोला था। और ऐसी ही ड्रैगन फ्लाई जो है इसकी, इससे बिल्कुल उल्टी कैंडल यहाँ पर बनी थी और ये तेज़ी के टाइम बनी थी, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आई थी, करेक्शन आया था। और ये जो है करेक्शन के वक्त जो है उसके बाद जो है ये ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी, तो आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। उसके बाद ये अब जो है इसके अंदर तेज़ी या फिर बाउंस बैक आया है, भले किसी भी रीज़न से आया हो, न्यूज़ फ्लो के चलते आया, बाज़ार की तेज़ी के चलते आया, लेकिन तेज़ी आई है। और मैंने बोला था कि ये जो हाई है इसका टारगेट या रजिस्टेंस जो है इसी लेवल के आसपास रह सकता है और ये वहाँ तक गया। अभी अगर देखें यहाँ पर इसने एक गैप छोड़ा था, अब तक वो गैप जो है फिल नहीं हुआ। यहाँ पर भी वो गैप इसने फिल नहीं किया था, वो जो है यहाँ पर टिक किया हुआ है, वो गैप जो है नौ सौ पिचासी के आसपास है। आज का हाई अगर देखें तो नौ सौ सत्तर रुपये के आसपास बनाया था। पिछली बार भी यहाँ पर भी है वो गैप इसने फिल नहीं किया था, यहाँ पर भी अभी भी जो है वो गैप फिल नहीं हुआ है। अब इसके आगे के हम देख लेते हैं डेली चार्ट के ऊपर फिफ्टी डेज़ का ई एम आई जो कि आठ सौ रुपये के करीब है, अभी इसका नौ सौ रुपये का प्राइस है। अभी भी हालांकि देखें तो छः परसेंट की तेज़ी इसके अंदर बनी हुई है डेली चार्ट के ऊपर देखें तो आज के दिन की बात करें। और दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज एक हज़ार सत्तर है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी अगर शॉर्ट टर्म की बात करें और अगर बड़ी रेंज की बात करें तो ये दोनों ही पचास दिन के मूविंग एवरेज और ये 200 दिन का जो मूविंग एवरेज है इस रेंज के अंदर ये थोड़े दिन घूम सकता है, ऐसा लग रहा है। नीचे में सपोर्ट की बात करें, बड़े सपोर्ट की बात करें, एक बड़ी रेंज की बात करें तो 800 ऊपर में देखें तो 1050 के आसपास। और, और ये मूविंग एवरेज जो है हर दिन चेंज भी होती रहती है थोड़ा बहुत। अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। नौ सौ छः रुपये का प्राइस है, नीचे में आठ सौ छियानवे रुपये के आसपास का लो बनाया, वहाँ से हल्की सी जो है इसके अंदर एक बाउंस बैक देने की इसने अभी कोशिश की है। और यहाँ पर भी इसने जो है एक छोटा सा गैप भी छोड़ा है। और यहाँ पर जब तक मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर है तब तक ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ बनी हुई है। बाकी ये भी जो है हर दिन चेंज होते रहते हैं, अभी ये ऊपर जा रहे हैं। तो पहला सपोर्ट जोन अगर यहाँ पर जो दिख रहा है अभी ये नज़दीकी ही है नौ सौ रुपये का जोन, उसके बाद देखें तो आठ सौ अस्सी रुपये उसके आसपास। और इसका जो बड़ा अभी की अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म की जो सपोर्ट जोन दिख रहा है वो आठ सौ पचास। और दोस्तों अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स, सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, मैंने कई बार बोला है। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर पहला रजिस्टेंस जो दिख रहा है वो नौ सौ तीस, उसके बाद देखें तो नौ सौ पचास और उसके बाद देखें तो ये नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास का जोन जो कि हमने देखा वहाँ पर एक गैप छोड़ा हुआ है इसने। और अभी की अगर बात करें तो थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन हो सकता है, क्योंकि ऊपर से अगर देखें तो अच्छी खासी इसके अंदर जो है ये गिरावट या प्रॉफिट बुकिंग अभी आई है यहाँ पर, और वॉल्यूम जो है वो ठीक ठाक है। तो और ये सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर पाँच और दस रुपये जो है ऊपर नीचे भी आप रख सकते हैं बिकॉज ऑफ वॉलेटिलिटी। तो आप इसके ऊपर चाहे तो ध्यान रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही, शाम को इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे बाजार बंद होने के बाद। और आज अगर ये नौ सौ तीस रुपये के ऊपर क्लोजिंग देता है तो अच्छी अच्छा रह सकता है इसके लिए। क्लोजिंग कहाँ पर रहती है वो जो है देखना बनता है, नौ सौ से ज़्यादा नीचे ना जाए तो अच्छा मतलब कि रह सकता है इसके लिए। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.